तो वहीं कानपुर के सीसामऊ विधानसभा से Samajwadi Party के प्रत्याशी नसीम सोलंकी ने दीपावली के दिन वनखंडेश्वर मंदिर में बाबा शिव की पूजा कर जल चढ़ाया और दिए भी जलाए थे। इसके बाद से सियासी पारा गर्म हो गया। पहले एसपी प्रत्याशी नसीम सोलंकी के खिलाफ फतवा जारी किया गया और ये फतवा ऑल इंडिया मुस्लिम जमात के राष्ट्रीय अध्यक्ष मौलाना मुफ्ती शहाबुद्दीन रजवी ने जारी किया। इस बीच आज हरिद्वार से गंगा जल मंगवाकर पुजारियों ने मंदिर का शुद्धिकरण किया। इतना ही नहीं, मंदिर और शिवलिंग को गंगा जल से धोया गया। अब आप टीवी स्क्रीन पर तस्वीर भी देख रहे हैं उस दौरान की जब नसीम सोलंकी Shiv मंदिर पहुंची थी और उनकी तरफ से जलाभिषेक किया गया। और अब तस्वीर ये भी सामने आई है कि नसीम सोलंकी के जलाभिषेक के बाद मंदिर का शुद्धिकरण कराया गया है, तो हरिद्वार से जल मंगवाया गया है। ये तीन तस्वीरें आपके टीवी स्क्रीन पर हम दिखा रहे हैं। पहली तस्वीर शिव के शरण में जब नसीम सोलंकी पहुंची, दिए जलाकर उनकी तरफ से जलाभिषेक जो है वो यहां पर किया गया। दूसरी तस्वीर नसीम सोलंकी की मुश्किलें बढ़ती नजर आई क्योंकि एसपी प्रत्याशी हैं, उम्मीदवार हैं उपचुनाव को लेकर, तो ऐसे में नसीम के खिलाफ ऑल इंडिया मुस्लिम लीग की तरफ से जो है फतवा जारी किया गया है। दूसरी तरफ तीसरी तस्वीर को आप देख सकते हैं जहां पर गंगा जल से मंदिर के शुद्धिकरण के दौरान की ये तस्वीर हम आपको दिखा रहे हैं। तो बता दें कि हरिद्वार से भी गंगा जल मंगाकर शिवलिंग का शुद्धिकरण यहां पर किया गया है। तो ऑल इंडिया मुस्लिम जमात के राष्ट्रीय अध्यक्ष मौलाना मुफ्ती शहाबुद्दीन रजवी का यह कहना है कि नसीम सोलंकी ने जो किया उसकी शरीयत इजाजत नहीं देता है, तो बीजेपी ने Samajwadi Party पर निशाना साधा है।
जिस महिला ने भी अगर अनजाने में किया है तो वो शरीयत की नज़र में वो मुजरिम है और वो शरीयत की गिरफ्त में है, उसको तौबा करना चाहिए और अपने अमल से आइंदा भविष्य में, मुस्तकबिल में कोई भी ऐसा अमल न करे जिससे उसका ईमान, उसका इस्लाम खतरे में पहुंचे। इसलिए जिस महिला ने भी ऐसा अमल किया है उसको चाहिए कि वो तौबा करे, तजदीद ईमान करे, यानी दोबारा कलमा पढ़े और भविष्य में कोई ऐसा अमल न करे जो उसके ईमान पर फर्क पड़ता हो।
जो आग Samajwadi Party ने लगाई है, आज वो अपनी आग में खुद ही घिर गई है। कट्टरपंथ लगातार बढ़ाने का काम Samajwadi Party करती रही है, मजहबी तुष्टीकरण करने का काम करती रही है। अब इरफान सोलंकी की पत्नी नसीम सोलंकी वो भगवान शिव की पूजा अर्चना करने के लिए चुनाव के वक्त पे चली गई, तो ये बात कट्टरपंथियों को अब नागवार गुजर गई है और इसलिए कट्टरपंथी अब फतवा जारी कर रहे हैं। इसलिए जब दूसरों के घर में आग लगाते हैं ना, तो अपने घर में भी आग कभी ना कभी पहुंची जाती है। ये कट्टरपंथ से देश का भला नहीं होने वाला है, सबका साथ सबका विकास से भला होने वाला है। वैसे भी चुनाव चुनाव के आधार पर जो लोग भक्ति प्रदर्शन करने लगते हैं ना, उनका ऐसा ही हसर होता है।
और अब देवबंद से बड़ी खबर है, जहां नसीम सोलंकी को उलेमा ने इस्लाम मजहब से किया खारिज। तो मंदिर में जाकर जल चढ़ाने को लेकर बवाल देखा जा रहा है। तो ये बड़ी खबर आपको बता रहे देवबंद से नसीम सोलंकी को उलेमा ने इस्लाम मजहब से खारिज किया है। तो बता दें कि नसीम सोलंकी शिव मंदिर पहुंची थी, पूजा अर्चना उनकी तरफ से की गई थी, शिवलिंग का जलाभिषेक किया गया था, जिसके खिलाफ जिनके बाद नसीम सोलंकी के खिलाफ फतवा भी जारी किया गया ऑल इंडिया मुस्लिम जमात की तरफ से। इस बीच ये जानकारी देवबंद से सामने आ रही है, जहां नसीम सोलंकी को उलेमा ने इस्लाम मजहब से खारिज कर दिया है। तो मंदिर में जाकर जल चढ़ाने को लेकर यह बवाल यहां पर देखा जा रहा है।